नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टूडेंट की Help यूट्यूब चैनल पर। तो आज से हम आपके लिए एक सीरीज जो है स्टार्ट कर रहे हैं और लगभग हर रोज आपके लिए एक इंग्लिश का रूल और उससे संबंधित एग्जाम्पल लेकर आएंगे। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहेंगे। ठीक है, तो इसके साथ साथ हम कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस भी करेंगे, जैसे एंटीनोम सिनोनिम के भी एग्जाम्पल करेंगे, वन वर्ड के भी करेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम्स में रिपीट होते रहते हैं। साथ ही साथ डेली एक रूल करने से क्या होगा, धीरे धीरे जो बच्चे इंग्लिश और इंग्लिश ग्रामर में काफ़ी कमज़ोर होते हैं उनको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि एक साथ काफ़ी सारे रूल करने से क्या है, दिमाग उनको प्रोसेस नहीं कर पाता। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे एट, इन और ऑन, एट, ऑन और इन के रूल के बारे में। देखो, आपको ये सीरीज याद रखनी है, एट, ऑन और इन। ठीक है, कैसे? एट, एट को आपने सबसे ऊपर रखना है। ठीक है, सबसे पहले एट, फिर ऑन और फिर इन। At on in, ऐसे याद रखना है, at on in. अभी एग्जाम्पल आपको मुश्किल लग रहे होंगे, लेकिन जैसे ही आप पाँच सात दस मिनट के बाद ये लेक्चर पूरा होगा तो ये क्वेश्चन जो है सबसे इजी क्वेश्चन आपके लिए हो जाएंगे। और एट और ऑन और इन का केस कभी भी आप जिंदगी में गलत नहीं करोगे। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं टाइम की। टाइम के रिस्पेक्ट में एट, ऑन और इन कैसे यूज किया जाता है। फिर बात करते हैं लोकेशन की, और यहां पर बात हम करेंगे पोजीशन की, कि जब पोजीशन की बात आए तो एट, ऑन और इन का किस हिसाब से हम प्रयोग करेंगे। देखो, एट मैंने सबसे पहले लिखा है ट्रायंगल के सबसे ऊपर, यानी एग्जैक्ट की बात कर रहे हैं, और जैसे जैसे इन की तरफ बढ़ते हैं तो एरिया क्या होता है, वाइड होता चला जाता है। एट का यूज कहां करेंगे, जहां पर एग्जैक्ट की बात की गई हो। एग्जैक्ट चाहे वो टाइम हो चाहे वो लोकेशन हो। जैसे एग्जैक्ट टाइम की बात करूं मैं तो जैसे six A M, six A M जो है वो एग्जैक्ट टाइम है ना, तो अगर कहीं सेंटेंस में सिक्स ए एम आएगा तो उसके साथ हम क्या लगाएंगे, एट लगाएंगे। ठीक है, जैसे फाइव पी एम। ओके, अब समझ में आया कि अगर एग्जैक्ट टाइम की बात की जाए तो हम क्या करेंगे, एट लगाएंगे। अब बात करते हैं ऑन कहां लगाएंगे। ऑन लगाएंगे हम डेट्स या डेज की बात की जाए। अगर किसी दिन या तारीख की बात की जा रही है तो हम क्या करेंगे, ऑन का प्रयोग करेंगे। जैसे ऑन ट्वेंटी थर्ड मार्च, ठीक है, ऑन वेडनेसडे। क्यों? क्योंकि ये दिन है या कोई तारीख है, तो टाइम जो एट था उसका एरिया कॉम्पैक्ट था, लेकिन जैसे ही ऑन के ऊपर आए उसका एरिया थोड़ा बड़ा हो गया। एग्जैक्ट से क्या हो गया, दिन के ऊपर चले गए, तो ऑन का यूज करेंगे अगर किसी दिन की बात की जाए। जैसे बर्थडे भी तो किसी एक दिन होता है ना, तो ऑन the birthday, अगर बर्थडे का यूज करेंगे ना तो भी ऑन करेंगे। या कोई स्पेसिफिक डे हो, जैसे लेबर डे है, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे है, तो सबके लिए ऑन का यूज करेंगे क्योंकि वो क्या है, एक दिन है या एक तारीख है। अब बात करते हैं इनकी, इनका यूज कहाँ होगा। जैसे वीक की बात करें, इन ए वीक, एक सप्ताह में, क्योंकि एक सप्ताह एक दिन से ज्यादा हो गया ना, टाइम पीरियड हो गया ना। अगर पीरियड की बात की जाए, लंबे टाइम की बात की जाए, टाइम पीरियड की बात की जाए, एग्जैक्ट न रह के, दिन न रह के, तो क्या करेंगे, इन का प्रयोग करेंगे। जैसे इन ए वीक, ठीक है, इन ए ईयर, अगर साल की बात की जाए, जैसे इन नाइनटीन सेवेंटी वन, उन्नीस सौ इकहत्तर में, अब उन्नीस सौ इकहत्तर क्या है, पूरा साल है, तो इन का यूज करेंगे, ठीक है। या टाइम पीरियड की बात किया जाए या लंबे समय की बात की जाए, जैसे इन ए मंथ, ठीक है, वीक में, मंथ में, ईयर में, या या स्पेसिफिक ईयर बता दिया जाए, या इन जनवरी, ठीक है, इन फरवरी। अब पीरियड की बात करें तो जैसे इन फाइव मिनट्स, अब देखो जो फाइव मिनट्स है वो स्पेसिफिक तो नहीं है ना, वो एग्जैक्टली तो नहीं बता रहे ना कहाँ पे है, वो एक पीरियड है ना, तो उसके लिए भी हम इन का यूज करेंगे। चलो अब बात करते हैं इसके अंदर एक्सेप्शंस की। अब आपको, हाँ, इन का प्रयोग और कहां करेंगे, जैसे In the morning. अब मॉर्निंग जो है वो कोई स्पेसिफिक टाइम तो नहीं है ना, टाइम पीरियड है ना भाई, सुबह के आठ बजे से लेके या छह बजे से लेके दोपहर के बारह बजे तक का टाइम क्या है, एक टाइम पीरियड है। तो टाइम पीरियड की बात अगर की जाए तो हम उसके अंदर इन की इनका ही यूज करेंगे। जैसे इन the evening, evening यानी शाम को, ठीक है। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है, नाइट के अंदर एट का यूज किया जाता है। आपको याद रखना है, कई बार चीजें एक्सेप्शन हो जाती हैं। At the night, night में क्या यूज करेंगे, एट का यूज करेंगे। मॉर्निंग, इवनिंग, नून, नून के अंदर भी हम जैसे इन the afternoon, ठीक है, नून के अंदर भी हम क्या करेंगे, इन का यूज करेंगे। लेकिन नाइट के अंदर आपको स्पेसिफिकली याद रखना है कि हमेशा एट का ही प्रयोग किया जाएगा। अब बात करते हैं, ये हो गया ना कंप्लीट, ठीक है। अब बात करते हैं लोकेशन की। लोकेशन भी इसी प्रकार से है, अगर एग्जैक्ट की बात की जाए तो एट, थोड़ा सा वाइड एरिया ले लें तो ऑन, और बहुत बड़ा वाइड एरिया ले लें तो इन का प्रयोग हम लोकेशन के केस में करेंगे। जैसे आपको रूम नंबर बता दिया जाए एग्जैक्टली, ठीक है, रूम नंबर आठ है जैसे, तो रूम नंबर तो एक एग्जैक्ट लोकेशन है ना, एग्जैक्ट लोकेशन के लिए हम एट का यूज करेंगे, एट रूम नंबर आठ, ठीक है, एट रूम नंबर एट। दूसरा एग्जैक्ट लोकेशन जैसे at the bus stand, at the bus stand, okay, तो बस स्टैंड क्या है, एग्जैक्ट लोकेशन होती है, तो उसके लिए भी एट का यूज करेंगे। जैसे एट the railway station, ठीक है, एट the airport. चलो अब बात करते हैं थोड़े वाइड एरिया की। अगर थोड़ा सा वाइड हो जाए, एग्जैक्ट लोकेशन न रह के, जैसे स्ट्रीट की बात की जाए, गली की बात की जाए। अब देखो एक गली में बहुत सारे मकान होते हैं, बहुत सारी बिल्डिंग होती है और उसमें बहुत सारे मकान होते हैं, तो इसका मतलब स्ट्रीट में काफी सारी चीजें आ जाती हैं, एग्जैक्ट लोकेशन नहीं रह जाती। अगर आपको कोई बताए कि भाई मैं गली नंबर पांच में हूं, तो इसका मतलब वो एग्जैक्ट तो नहीं बता रहा कि वो कहाँ है गली नंबर पांच में, तो वो क्या बताएगा, I am on the street number five, ऐसे बताएगा वो। या फिर फ्लोर की बात की जाए जैसे, अब देखो फ्लोर पे भी तो बहुत सारे मकान हो सकते हैं, अगर एक बड़ी बिल्डिंग है उसका कोई फ्लोर है तो उसके लिए भी हम स्ट्रीट या फ्लोर की बात की जाए, जैसे on the on the fifth floor, कहां पे हूं मैं, फिफ्थ फ्लोर पे हूं। रूम नंबर नहीं बताया उसने, उसने बताया इतना कि मैं फिफ्थ फ्लोर पे हूं। जैसे ऑन the street, कहां पर है वो, गली में है।
तो ये होगी लोकेशन की बात। अब बात करते हैं इन की। अब अब बड़े, ठीक है, बड़े लोकेशन की तरफ आ जाते हैं। जैसे अगर सिटी की बात की जाए या कंट्री की बात की जाए, C O U N, country की बात की जाए, शहर की बात की जाए या देश की बात की जाए, तो इनका प्रयोग करेंगे। जैसे इन दिल्ली, ठीक है, क्योंकि दिल्ली क्या है, बहुत बड़ी लोकेशन है, तो एग्जैक्ट तो नहीं है ना, दिल्ली में कहीं भी हो सकता है। अगर मैं आपको बताऊं कि मैं दिल्ली में हूं, I am in Delhi, न कि एट दिल्ली ना ऑन दिल्ली, ठीक है। जैसे इन देहरादून, इन लखनऊ, ठीक है। अगर देश की बात करें जैसे इन इंडिया, ठीक है, इन इंडिया। अब इंडिया तो बहुत लंबा चौड़ा है, तो उसके लिए एट या ऑन नहीं लगाएंगे, इन लगाएंगे। जैसे इन ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, कितने ही देते रहो। तो ये है टाइम और लोकेशन की बात, आपने समझ ली। अब बात करते हैं पोजीशन की। पोजीशन के केस में ऑन और इन का देखते हैं, ठीक है। जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट तीन साइड से घिरा हुआ हो, ये मान लिया आपका ऑब्जेक्ट है और उसको तीन साइड से घेर दो, तो वो कहां रहेगा, इन रहेगा। कहां रहेगा, इन। एग्जाम्पल से समझ में आएगा। जैसे in the kitchen, in the kitchen, रसोई में। अब देखो रसोई खुली तो होती नहीं है, दीवारें होती है ना उसकी, तो इसका मतलब जो भी ऑब्जेक्ट है किचन के अंदर वो क्या है, घिरा हुआ है, पोजीशन के अकॉर्डिंग वो घिरा हुआ है, तो इसका मतलब इन the kitchen. जैसे इन the room, ठीक है, इन the study room भी हो सकता है फिर वो। अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो घिरा हुआ नहीं है, वो किसी चीज के ऊपर रखा है, तो उसमें क्या करेंगे हम, ऑन का यूज करेंगे, ठीक है। वो इन नहीं है, वो घिरा हुआ नहीं है, वो ऊपर है। जैसे ऑन the table, ये एग्जाम्पल सबसे ज्यादा यूज किया जाता है टेबल का। अब देखो टेबल इसी टाइप की होती है ना, टेबल के ऊपर मान लिया आपने कुछ रखा है तो उस वो किसी चीज से घिरा हुआ तो नहीं है ना, तो इसका मतलब ऑन the table का हम यूज करेंगे। अब अब जैसे एक चेयर का एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं, एग्जाम्स में आ जाता है कई बार। अब देखो चेयर के ऊपर यदि आप बैठे हो तो आप किसी चीज से घिरे तो नहीं है ना, तो इसका मतलब वो क्या हो, आप ऑन the chair हो। लेकिन इसमें एक बात और भी है, कई बार आप जब बैठते हो तो आपके जो चेयर होती है उसके बराबर में आर्म्स होती हैं जिसके ऊपर आप हाथ रखते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे हाथ रख के बैठते हैं ना, तो उसको बोलते हैं हम आर्म चेयर। अब आर्म चेयर के अंदर आदमी ओपन एरिया में नहीं है, वो घिर जाता है। जैसे ही आप आर्म चेयर के ऊपर बैठोगे, पीछे से और बराबर के हाथ से उसके क्या हो गए, आप तीन साइड से घिर गए, तो इसका मतलब इन हो गया उस चेयर में, ऑन नहीं रहेगी। अगर उस चेयर की बात की जाए तो इन दी या ए बोल दो, कोई भी आर्म चेयर है, ठीक है। In in a arm chair, अगर आर्म चेयर की बात की जाए तो आप इन हो, ठीक है। अब बात करते हैं व्हीकल की। व्हीकल के केस में क्या होगा, देखो इन और ऑन का प्रयोग हम कैसे करेंगे। अब देखो व्हीकल में तो लगभग हम सराउंड होते हैं किसी न किसी एरिया से, जैसे आप चाहे कार में बैठे हो, चाहे बस में बैठे हो, चाहे ट्रेन में बैठे हो, चाहे लेकिन घिरे हुए हो। लेकिन इसमें एक आपको रूल याद रखना है। देखो सबसे पहले तो ऑन का प्रयोग हम कर, करते कहाँ है। देखो ऑन ए बाइक, देखो यदि अगर आप बाइक के ऊपर बैठे हो तो क्या आप किसी चीज से घिरे हो? नहीं घिरे, इसका मतलब आप ऑब्जेक्ट के आप उसके ऊपर हो, ऊपर हो तो इसका मतलब आप क्या हो, ऑन हो, ठीक है। अब देखो व्हीकल के केस में क्या होगा, उसका फ्लोर एरिया मायने रखेगा। फ्लोर एरिया मतलब उसका फर्श कितना बड़ा है। अब जैसे कार देखते हैं, कार का फर्श कितना होता है, छोटा सा होता है ना। एक बोट देख लिया आपने, उसका फर्श कितना होता है, छोटा सा होता है। अगर स्मॉल फ्लोर एरिया हो तो इनका प्रयोग करेंगे, स्मॉल फ्लोर एरिया के किसमें इनका केस करेंगे। और यदि लार्ज फ्लोर एरिया है, बहुत लंबा चौड़ा फ्लोर है उसका, तो हम क्या करेंगे, ऑन का प्रयोग करेंगे, वो उसके अंदर न रह के ऊपर हो जाएगा। जैसे बस की बात करें तो बस का एरिया जो है लार्ज फ्लोर होता है, छोटा नहीं होता ना बस, बस काफी बड़ी होती है। तो अगर बस में अगर कोई बताएगा कि मैं बस में हूं तो क्या बताएगा, ऑन ए बस, क्योंकि बस का फ्लोर एरिया बड़ा है। अगर स्मॉल एरिया की बात करें तो जैसे इन ए कार, मैं एक कार में हूं तो इसका मतलब स्मॉल फ्लोर एरिया में हूं, तो इसका मतलब मैं घिरा हुआ हूं, ठीक है, इन ए कार। उसी प्रकार से जैसे अगर मैं बात करूं शिप की बात करूं तो मैं कहूंगा ऑन ए शिप, मैं एक जहाज पर हूं। शिप तो बहुत लंबा चौड़ा होता है ना जहाज, उसके अंदर एरोप्लेन भी होते हैं कई बार, तो शिप तो काफी लंबा चौड़ा एरिया हो गया। यदि कोई बताएगा कि मैं शिप पे हूं तो वो बताएगा ऑन ए शिप, न कि इन ए शिप। अगर छोटी सी बोट की बात करें, बोट की, तो वो क्या हो जाएगी, इन ए बोट, क्योंकि बोट का जो फ्लोर एरिया है वो बिल्कुल छोटा सा है, उसके अंदर आदमी अपने आप गिर जाता है। गिर गया तो इसका मतलब वो क्या है, पोजीशन इन में है। अगर नहीं गिरा तो क्या है, ऑन में है। तो बाइक के केस में, बस के केस में, शिप के केस में, या किसी व्हीकल का एरिया बड़ा हो फ्लोर का तो ऑन का यूज करेंगे, छोटा एरिया हो तो इन का यूज हम करेंगे। देखो इतना अगर आपने सीख लिया है तो ये एग्जाम्पल आप आसानी से कर दोगे अगर आपने ध्यान से वीडियो को देखा है तो। इसके बाद आपने क्या करना है, ये एग्जाम्पल करने के बाद ये वीडियो एक बार आपको शाम को देखना है, तब कुछ नहीं करना, सिर्फ देखना है। दूसरी बार ये वीडियो अगले दिन सुबह देखना है और उसके नोट्स आपको तैयार करने हैं, उसके नोट्स तैयार कर लेने हैं। और उसके बाद ये दो बार वीडियो देखने के बाद, नोट्स तैयार करने के बाद एक वीक के बाद आपको फिर से वो नोट्स आपके रिवाइज करने हैं और उसके एक मंथ के बाद रिवाइज करने हैं। और फिर लाइफ में आपको कभी ये रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको ये समझ में आ जाएंगे। समझ में तो एक बार में ही आ जाएंगे, लेकिन लाइफ टाइम आपके जो दिमाग के ऊपर छप जाएंगे। देखो पहला एग्जाम्पल देखते हैं। अब आप भी बताना साथ साथ, the art exhibition is to be officially opened, blank space दिया है, Wednesday blank space two P M. जो आर्ट एग्जीबिशन है वो ऑफिशियली कब ओपन होगा? वेडनेसडे को होगा। कितने बजे? दो बजे होगा। अब देखो वेडनेसडे किस चीज की बात की गई? मैंने डे की बात की गई, डे। अब डे में कौन सी preposition यूज की जाती है पता है ना आपको? एट, ऑन और in. At exact, on day and dates, day की बात कर रहे हैं ना, और इन यानी ईयर, वीक या कोई भी टाइम पीरियड की बात की जाए। अब डे की बात की गई है, इसका मतलब एट, ऑन, इन यानी ऑन का प्रयोग करेंगे, क्योंकि एरिया बिटवीन आ गया, डे एंड डेट्स की बात की गई है, तो ऑन वेडनेसडे स्ट्राइक किया ना, टू पी एम। अब देखो टाइम दिया है उसने, क्या दिया? एग्जैक्ट टाइम दिया। एग्जैक्ट की तरफ चलते हैं तो कौन आता है सबसे पहले? एट, सोचना ही नहीं है, at. The art exhibition is to be officially opened on Wednesday at two P M. ठीक है। अब नेक्स्ट है I will be there blank space ten minutes, मैं यहां पर दस मिनट में पहुंच जाऊंगा। अब दस मिनट क्या है? एग्जैक्ट है? नहीं, एग्जैक्ट थोड़ी है। उसने ये थोड़ी बता दिया कि मैं कौन से दस मिनट में पहुंचूंगा या कितने बजे पहुंचूंगा। टाइम पीरियड की बात कर रहा है, जैसे कोई मंथ हो, वीक हो, मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, या किसी मिनट की बात की जाएगी, मैं पांच मिनट में पहुंचूंगा, पचास मिनट में पहुंचूंगा, तो वो क्या है? एक टाइम पीरियड है। और पीरियड के केस में हमेशा क्या करते हैं हम? इन का प्रयोग करते हैं। I will be there in ten minute, मैं यहां पर दस मिनट्स में पहुंच जाऊंगा। I will be there in five minutes, I will be there in an hour. ठीक है, ऐसे। अब नेक्स्ट एग्जांपल है, Rahul lives the first floor of this building. Rahul इस बिल्डिंग के पहले माले पर या फ्लोर पर रहता है। अब देखो फ्लोर क्या है, लोकेशन की बात है ना। फ्लोर क्या है? एग्जैक्ट लोकेशन है? नहीं है।
स्ट्रीट एंड फ्लोर के केस में हमने बताया था कि एग्जैक्ट ना होके थोड़ा सा आइडिया देता है लोकेशन का, तो उसमें क्या करते हैं हम ऑन का प्रयोग करते हैं, तो ऑन the floor होता है। Rahul lives on the first floor of this building. अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो मैं आगे से हट जाता हूं, अब इसका स्क्रीनशॉट, इसको पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। जो मिसलेनियस क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आज के वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन को भी इंक्लूड कर लिया था। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। साथ ही ये वीडियो सीरीज हम लंबे समय तक कंटिन्यू रखेंगे ताकि आप लोगों का भविष्य सुधर सके और आप किसी अच्छे जॉब के ऊपर जा सकें, नहीं तो कम से कम इंग्लिश की काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको हो सके ताकि आने वाले किसी भी समय में आप उसका प्रयोग कर सकें। तो इसी उम्मीद के साथ धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।